Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में जानेंगे CITS की न्यू Update के बारे में। CITS की न्यू Update जो है वेबसाइट पे आ गया है। यहाँ से बताया ये जा रहा है कि अगर आप CITS कॉलेजें 10 दिसंबर तक नहीं पहुँचते हैं तो आपके एडमिशन जो है कैंसिल कर लिए जाएँगे। क्लियर है? यहाँ पे इसमें हम बात करने वाले हैं कि क्या सभी कॉलेजें की यही रूल है, क्या 10 तारीख को पहुँचना कंपलसरी है, सारी प्रो, जो प्रोसेस है फाइनल की इस वीडियो में यहाँ पे ये हम लोग जानेंगे। अब यहाँ पे देखिए, अगर बात की जाए डीजीटी की तो काफ़ी रूल जो है बहुत जल्द ये चेंज कर लेते हैं। तो हम कहना चाहेंगे कि आप टेलीग्राम ग्रुप, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रहे हैं, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर जाएँगे जिससे कि कोई भी Update आपको फास्टली मिल सके। और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। अभी जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आएँगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने बहुत Update दिया है जो कि एकदम जरूरी Update है। यहाँ पे आप देख सकते हैं student got provisional admission and transfer in CITS for session 21 should report to allotted NSTI in ITOT lastly by 10 दिसंबर 2021। यानी जो लास्ट आपको इन्होंने दिया है कि 10 दिसंबर तक आपको जो है रिपोर्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने बताया है कि failing of which the admission will be cancel. अगर आप वहां पे 10 तारीख को, 10 दिसंबर को, अगर आप 10 दिसंबर तक अगर आप रिपोर्ट नहीं करते हैं तो आपके एडमिशन को कैंसिल कर लिए जाएँगे। ठीक है, आपका जो एडमिशन, जो एडमिशन कॉलेज में आपको मिला है वो वहां से आपको नाम हटा दिए जाएँगे। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट के पास CITS कॉलेज की तरफ से अभी जस्ट कॉल गई है। आपसे हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर आपके पास भी कोई कॉल गया है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। क्लियर है, जिससे कि ये कंफ्यूजन क्लियर हो सके कि क्या सभी के पास कॉलेज आ रहे हैं या सभी के पास कॉल, कुछ के पास कॉल जा रहा है, कुछ के पास कॉल नहीं जा रहा है। तो हम कहना चाहेंगे दोबारा कि जिनके पास अभी आज CITS कॉलेज की तरफ से कॉल गया है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। अब यहाँ पे देखो बातें हैं कि कुछ कॉलेजें ने है जो पार्टिकुलर उन्होंने अपना डेट को वेबसाइट पे दिया था कि इस तारीख से इस तारीख हम लोग जो है फाइनल एडमिशन लेने वाले हैं, लेकिन अचानक इन्होंने वेबसाइट पे ही Update कर दिया कि 10 दिसंबर तक आपको जो है जो कॉलेज आपको मिला है वहां आपको जाना जरूरी है। क्लियर है, यहाँ पे कोई भी, कोई भी एनएसटीआई के नाम इन्होंने पार्टिकुलर नहीं दिया, इसीलिए सभी एनएसटीआई माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने कोई पार्टिकुलर कोई एनएसटीआई का नाम नहीं दिया, ये सभी एनएसटीआई के बारे में कह रहा है। Should report to allotted NSTI, जो आपको अलॉटेड एनएसटीआई मिला है अगर आप ट्रांसफर कराए हैं तो जो हाँ जिस कॉलेज में आप ट्रांसफर लिए हैं वहां आपको जाना होगा। ठीक है, वहां जाकर के आपको रिपोर्ट करना होगा। स्पॉट एडमिशन के बारे में इन्होंने Update किया, spot admission allotted candidate please download, download करना है, ज्वाइन द अलॉटेड इंस्टीट्यूट। देखो इससे पहले इन्होंने कहा था क्या कि आपको जाना कहाँ है, आपको जाना है नियरेस्ट में। अब इन्होंने फिर क्या कहा कि आपको जो है अलॉटेड इंस्टीट्यूट में जाना है, समझ रहे हैं। तो डीजीटी कहीं ना कहीं रूल को तुरंत चेंज कर रहे हैं, तो इनका वेबसाइट में बराबर लगे रहें और हमारे चैनल से आप जुड़े रहें, जिससे कि कोई भी चीज़ें अगर रूल चेंज होती है तो आपको पता चल सके। अब इन्होंने लाया है कि स्पॉट एडमिशन वाले 8 तारीख से 12 तारीख, सॉरी 8 तारीख से 10 तारीख तक ये जा करके फाइनल एडमिशन ले सकते। आप देख सकते अभी जस्ट अपडेट किया है। अब अगर इसी को हम हिंदी में कन्वर्ट करते हैं तब देखिए इन्होंने क्या लिखा है। अगर इसकी हिंदी की बात की जाए, आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है छात्रों को अनंतिम प्रवेश मिला है और शस्त्र जो है 2021 के लिए CITS में स्थानांतरण को 10 दिसंबर 2021 तक आवंटित, मतलब आवंटित मतलब जो कॉलेज आपको मिले हुए हैं अभी फिलहाल में एनएसटीआई आईटीओटी को रिपोर्ट करना चाहिए। मतलब जो कॉलेज आपको मिला है उसको आपको रिपोर्ट करना चाहिए, जिसके विफल होने पर प्रवेश रद्द कर दी जाएगी। अगर कोई वहां पे रिपोर्ट नहीं करता है तो उसकी उसका जो है वहां से एडमिशन को रद्द कर लिया जाएगा। क्लियर है। अब हम कहना चाहेंगे कि यहाँ पे देखो कोई हड़बड़ाने की बात नहीं है, जो कॉलेज आपको मिली है वहाँ पे आप कॉल करें या तो आप उसको मेल कर सकते हैं या तो उसको मैसेज कर सकते हैं। बाकी दोबारा हम रिपीट करना चाहेंगे कि जिनके पास कॉलेज की तरफ से कॉल या मेल या मैसेज आया है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर जरूर रिप्लाई दें, जिससे कि ये चीज़ें क्लियर हो सकें कि कौन-कौन कॉलेज से कॉल आपके गए हैं। लिखना क्या है, आपके पास कॉल आया है, यस कॉल आया है सर, और आप अपना एनएसटीआई नेम लिखेंगे, जिससे क्या होगा कि सभी स्टूडेंट जो है कमेंट बॉक्स को देखेंगे और उनको पता लग पाएगा कि आखिर सभी कॉलेज की ऐसा है। ठीक है, हालांकि अगर बात की जाए यहाँ की वेबसाइट की तो इन्होंने सभी कॉलेज के बारे में कहा है। आप देख सकते हैं पार्टिकुलर कोई कॉलेज का नाम इन्होंने नहीं लिखा है। क्लियर है। तो ये बहुत ज़रूरी सूचना है, वीडियो को आप शेयर करें जिससे कि जिसको भी CITS में एडमिशन हुआ है वो फाइनल एडमिशन 10 तारीख तक वो जल्द से जल्द ले सके। CITS से संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। Thank you.